ओम स्री गनेशाइनम दोस्तू एश्ट्रू समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हाड़ दिक स्वागत हैं दोस्तू आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 25 मई गुरुवार के रासी फल के पारे में कि यह दिन मिथुन रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिश और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्त की महत्पपूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और भैतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नहीं हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी नहीं नहीं वीडियो पहुंच सके चली दोस्तो बात करते हैं कैसा रहीगा मिथों राशी वालों के लिए गुरुवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला है दोस्तो आज आप पिछली कुछ कमियों से सीख लेकर अपनी दिन चरिया में और बहतर सुधार लाने की कोशिस करेंगे जिसमें आप सफल भी होंगे और इस तरह की कोशिस से लोगों के साथ सम्बंदों में आश्चर्य जनक सुधार आ जाएगा दोस्तो आज प्रतिष्ट लोगों से भी मुलाकात लाबदायक और सम्मान जनक रहेगी तथा उनके साथ समय व्यातित करना और सामाजिक गतिविद्यों में भाग लेना आपके व्यक्तित में और अधिक निखार लाएगा आज रुके हुए काम बन सकते हैं उन पर अपना ध्यान अधिक केंद्रित रखें आज घर में कोई मांगलिक कारेशंपन होने की भी संभावना है जिससे परिवार में प्रसंदता का माहौल रहेगा साथ ही आज का समय आपके लिए कुछ नई उपलब्दियों का निर्माण कर रहा है जो की भविस्य में आपके लिए बहुत ही अधिक फायदेबंद साबित होंगी दोस्तो अपनी योजनाओं को सुरू करने से पहले एक बार पुनहें उस पर सोच विचार अवश्य करें आज आपको कोई महतपउन कारे की सूच न मिलेगी उसे नजर अंदाज बिलकुल ना करें दोस्तो आज आपके साथ कुछ ऐसा घटित होने वाला है जिससे आपको लगेगा कि किसी का आसिरवाद आपके उपर है अपने पृतिवाओं को पहचाने और पूरी उर्जा के साथ अपनी दिंचरिया वेकारे प्रणाली पर ध्यान केंद्रित रखें दोस्तो रिष्टेदारों का घर में आज आगमन होगा आपसी मेल मिलाप घर में खुसियां और सुकून लेकर आएगा साथ ही किसी परिवारिक व्यक्ति की किसी भेतरीन उपलब्दी पर घर में आज जसन का माहूल भी होगा दोस्तो बात कर लेते हैं जब के लिए क्या नेगेटिव हो सकता है दोस्तो आज वरिष्ट तथा अनुबवी लोगों से सला लेने में आप परेज ना करें उनका मार्ग दर्सन वे सयोग आपके मनोवल को और अधिक बढ़ाएगा व्यर्थ की बाहरी गतिविद्यो में समय नश्ट आप ना करें नकारात्मक प्रवर्ती के लोगों से दूरी बना कर रखें वे आपको आपके लक्षे से भटका सकते हैं और किसी प्रकार का आर्थिक लुकसान और मान हानी की भी आज संभाव ना है वे ध्यार्ती अपनी प इसलिए बजट बना कर चलना जरूरी है कभी कभी आपका एहम और क्रोध पूर्ण श्वयभाव परिस्तितियों को दूसित कर सकता है इस बात का आप ध्यान अवश्य रखें दोस्तों साथ साथ अपने सुब चंतकों पर किसी भी प्रकार का विचार विमर्ष करने से उचि जातों में कोई दिक्कत आज आ सकती है परन्तु जरासी भी समझदारी और समझ बूज से काम बहुती आसानी से बन जाएंगे आज रूपे पैसे का लेंदेन ना ही करें तो अच्छा है दोस्तों अपनी बजट को ध्यान में रखकर आप खर्च करें कोई पैत्रिक संपत्त संबंदित मसला उठने से हलकी फुलकी नोक जोक हो सकती है विवेक और समझदारी से आप काम लें तो भैतर होगा दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ कैसे रहने वाली हैं दोस्तों परिवार के साथ मनुरंजन संबंदित कारों में समय आज व्यतित होगा प्रेम संबंदों में भी नजदी की आएंगी आपकी व्यस्तता के कारण जीवन साती का परिवार के लिए पूर्ण सहयोग रहेगा जिसकी वज़े से आपके आपसी संबंदों में काफी मधुर्त आएगी पती-पतनी के संबंद खुसनुमा रहेंगे शौपिंग और आता वरन रहेगा घर की छोटी मोटी नकारात्मक बातों को नजर अंदाज करें इससे संबंदों में कभी कटूता नहीं आएगी और आपके प्रेम संबंद काफी मजबूत रहेंगे दोस्तों बात कर लेते हैं जब का वैवेशाय केरियर क्या सा रहने वाला है दोस्तों प रहेंगे प्रतिष्ट लोगों से अपने संपर्कों को आप और अधिक मजबूत करें उनके दोरा आपके वैवशाय में नए ओडर और अनुबंद प्राप्त हो सकते हैं सरकारी सेवारत व्यक्तियों के ऊपर अतिरिक्त कार्य भार रहेगा आप अपनी योगिता वै काबलि की कोशिश करेंगे और उसमें आप सफल भी रहेंगे कुछ नए जन संपर्ग भी आज इस्थापित होंगे ऑफिस में बॉस वै अधिकारी आपके काम से संतुष्ट रहेंगे वैवसायक गतिविदियों को सुचारों रूप से चलाने के लिए करमचारियों के सुझाव को आप अधिक ध्यान में रखें जिससे आप बहतरीन निर्न ले पाएं दोस्तो नवकरी में आप अपने काम के प्रती किसी भी प्रकार की लापरबाई ना वरतें वैवसायक गतिविदियों में सुधार आएगा करमचारियों के प्रती आपकी उधारता वै उत्तम वैवार उ दोस्तो साती सात कारे छेतर में आप सभी गतिविदियों को सुचारों रूप से नियंतरित करेंगे अपनी कारे प्रणाली दूसरों के सामने जाहिर ना करें कोई इसका नाजायज फायदा उठा सकता है नोकरी पेशा व्यक्तियों की उनके उचित काम के लिए तारीफ और साख बनेगी जिससे उनका मन काफी प्रसन रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्त कैसा रहने वाला है दोस्तो आज आपका स्वास्त बहुती अच्छा रहेगा परंतु जादा काम के दवाब की बज़े से पैरों में दर्द और ठकान महसूस हो सकती है इसल दोस्तो आप अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए रोजाना योग करें वैयाम करें स्वस्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश हो पाई क्या है दोस्तो आज आप जब भी इसनान करें बस इसनान करने से पहले नहाने वाले पाने में आप चुटकी बर हल्दी डाल कर इसनान करें इसके साथ ही आप इसनान करते समय मनीमन ओम नमो भगवते वाशुदेवाए नमाहा मंतर का मनीमन आप जाप करते रहें जहां दोस्तो इसनान आदिशे निर्वत्र जब आप हो जाएं उसके बाद आप बहुती सच्चे मन से श्रद अभाव से भगवान विश्णुजी के सामने एक घी का दीपक जलाएं और वहीं बैटकर आप विश्णु से सस्त नाम का भी पाट अवश्य करें जहां दोस्तो इतना करने मातर से ही भगवान विश्णु बहुत जद प्रसन होंगे आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परेशाने चल रही हैं सभी परेशाने उगांत करेंगे और आपके जीवन में खुसियां खुसियां होंगी जहां दोस्तो आप इस उपाय को वश्य करें आपको इसा करने से अवस्य ही लाब प्राप्त होगा दोस्तो भगवान विश्णु जी का असरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट स्बोक्स में जैसे ली हरी विश्णु अवस्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूले धन्यवाद